सो गाइस, क्या ज़्यादा इंप्रेशन आने से हमारे Facebook page की वीडियोस में ज़्यादा व्यूज़ आते हैं? क्या इंप्रेशन मैटर करता है? तो डेफिनेटली मैं इस चीज़ का आंसर करूँगा कि हाँ, इंप्रेशन मैटर करता है। अगर आपके ज़्यादा इंप्रेशन भेजता है फेसबुक तो आपको ज़्यादा व्यूज़ मिलते हैं, अगर कम इंप्रेशन भेजता है तो कम व्यूज़ मिलते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता कि इंप्रेशन होता क्या है, इंप्रेशन और व्यूज़ में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। तो पहले इस चीज़ को क्लियर करते हैं, उसके बाद बात करेंगे कि इंप्रेशन जो लो होता है, यानी इंप्रेशन जो कम भेजता है हमारा फेसबुक, उसके पीछे रीज़न क्या होता है, तो उस चीज़ को भी समझेंगे इस वीडियो में। वीडियो को स्किप मत करना गाइस। आते सीधे टॉपिक पे गाइस और बात करते हैं कि पहले इंप्रेशन और व्यूज़ में डिफरेंस क्या होता है। इंप्रेशन का मतलब ये होता है गाइस, जब भी आप कोई वीडियोस अपलोड करते हो, ठीक है, फेसबुक पर अपलोड करते हो, तो फेसबुक क्या करता है, उस वीडियो को डिस्ट्रीब्यूट करता है बहुत सारे लोगों के फीड में। फेसबुक ने आपकी वीडियोस को जो है लोगों के सामने भेजा, उसे हम बोलते हैं इंप्रेशन। ये चीज़ हो गई गाइस हमारी इंप्रेशन। और अगर बात करें व्यूज़ की, कि अगर आपकी वीडियोस पर किसी ने क्लिक किया, ठीक है, ओपन किया आपकी वीडियो को, तो वो काउंट हो जाता है व्यूज़ में। लेकिन अगर क्लिक नहीं किया, लेकिन उसके फीड पे शो हो रहा है, उसने स्क्रॉल डाउन कर दिया, स्क्रॉल अप कर दिया, यानी वीडियो आपकी नहीं देखी, ठीक है, तो वो होता है इंप्रेशन। अब लोग अगर क्लिक करके देखते हैं तो वो काउंट हो जाता है व्यूज़ में। तो ये फ़र्क होता है इंप्रेशन और व्यूज़ में। अब यहाँ से आपको समझ आ गया होगा कि फेसबुक जितने ज़्यादा इंप्रेशन भेजेगा, यानी आपकी वीडियोज़ जितने ज़्यादातर लोगों तक भेजेगा, उतने ज़्यादा चांसेस बनेंगे आपकी वीडियोस पे क्लिक्स होने के। तो अगर कम भेजता है तो कम क्लिक्स होंगे, ज़्यादा भेजेगा तो ज़्यादा क्लिक्स होंगे। तो यहाँ से व्यूज़ में डिफरेंस आता है। आप समझते हैं कि फेसबुक जो इंप्रेशन है वो कम क्यों भेजता है। तो पहला जो रीज़न मैंने ऑब्जर्व किया है, चाहे वो यूट्यूब हो चाहे वो फेसबुक हो, अगर आप नॉन कंसिस्टेंट होकर काम करते हैं, यानी अगर आप कंसिस्टेंसी नहीं दिखाते हैं अपने काम पर, तो आपके जो वीडियोज़ है उसका इंप्रेशन फेसबुक भेजना कम कर देता है, यानी उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो फेसबुक कम कर देता है। फेसबुक या यूट्यूब या जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहाँ पर भी आप काम कर रहे हैं, सब में आपने एक चीज़ सुनी होगी कि कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कंसिस्टेंट नहीं रहोगे, Facebook impression भेजना बंद कर देगा, यूट्यूब इंप्रेशन भेजना बंद कर देगा, Instagram impression भेजना बंद कर देगा, क्योंकि कंपनीज को भी फ़ायदा चाहिए ना गाइस। क्योंकि आप अगर काम करोगे तो उससे जाहिर सी बात है कि आपकी वीडियोस लोग देखेंगे, आपकी वीडियोस लोग देखेंगे, रोज़ नए व्यूवर्स आएंगे, तो यानी प्लेटफॉर्म को एक रोज़ नया बंदा मिलता है। लेकिन अगर आप काम ही करना बंद कर दोगे तो उस पर व्यूवर्स कम हो जाएंगे, इसमें प्लेटफॉर्म का नुकसान है, कंपनी का नुकसान है, तो वो आपको भी तो नुकसान देगी ना फिर। अब जो इसका दूसरा रीज़न है जो, जो कि मैंने ऑब्जर्व किया है और ये फेसबुक की पॉलिसी में भी लिखा हुआ है ये चीज़ कि फेसबुक आपके पेज का डिस्ट्रीब्यूशन कब कम कर देता है। ये तब कम करता है गाइस जब आपके पेज पे पॉलिसी इशू आता है किसी चीज़ का, चाहे वो पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू हो या किसी भी चीज़ का पॉलिसी इशू अगर आया आपके पेज पे, तो उससे जो फेसबुक है आपकी वीडियोस का इंप्रेशन भेजना कम कर देता है। पॉलिसी इशू गाइस तभी आता है जब हम कोई गलत काम करते हैं, जो कि फेसबुक की पॉलिसीज है उसके अगेंस्ट अगर काम करेंगे तो डेफिनेटली फेसबुक उस चीज़ को बढ़ावा नहीं देगा। तो सेकंड मेन रीज़न होता है कि आप पॉलिसी इशू ला देते हो अपने पेज पर, जिसकी वजह से आपका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कम हो जाता है। तो मेनली ये दो ऐसे रीज़न है गाइस जिसकी वजह से फेसबुक जो है आपकी वीडियोज़ का इंप्रेशन कम भेजता है। जितने भी गाइडलाइंस है, जितनी भी पॉलिसीज़ वगैरह हैं, आपको इसका ध्यान रखना है, ध्यान में रख के काम करना है आपको फेसबुक पर। और अगर आपको नहीं पता फेसबुक की पॉलिसीज़ के बारे में कि कौन-कौन सी पॉलिसीज़ है फेसबुक की या कौन-कौन सी गाइडलाइंस है, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखी है Facebook partner monetisation policy के ऊपर, content monetisation policy के ऊपर, copyright fair use policy क्या होता है, community guidelines क्या होते हैं और limited originality of content का इशू कैसे रिमूव किया जाता है। पांचों ऐसे टॉपिक्स हैं गाइज, ऐसे आ, कह सकते हैं कि गाइडलाइंस है फेसबुक की, जिसकी वजह से हर कोई क्रिएटर परेशान रहता है। अगर नहीं पता तो जाके देख लो उस वीडियो को कि कौन कौन सी गाइडलाइंस है, ताकि आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना आए। डेफिनेटली वो जो वीडियोस बनाई है उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इस डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं वीडियोस को। एंड I hope guys कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो please like share and subscribe guys. सात सौ सब्सक्राइबर होने वाले हैं, बहुत जल्द मैं वन के क्रॉस कर जाऊँगा, I hope so. मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।